Hello guys, welcome back to the new video. तो गाइस सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं बीएसएनएल का नया लोगो जो है कुछ इस तरह से आपको दिखाई देने वाला है। यानी कि बीएसएनएल का जो पुराना लोगो था वो तो हट चुका है टोटली। अब यहाँ पे दोस्तों बीएसएनएल ने अपना नया लोगो लॉन्च किया है। एक्चुअली ये जो दोस्तों नया वाला लोगो है ना बीएसएनएल का, ये बेसिकली हमारे इंडियन फ्लैग को देखकर मतलब कि बनाया गया है। इस मतलब के नए लोगों के अंदर टोटली अपना फ्लैग नजर आता है। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं इस राउंड बॉल के ऊपर आपको ऑरेंज कलर देखने को मिलेगा एंड इसके ऊपर जो एरोज आपको नजर आ रहे हैं ना, एक ग्रीन कलर का एरो नजर आ रहा है और उसके अपोजिट दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको व्हाइट कलर का जो है एरो नजर आएगा और बीच में जो है ना यहाँ पर इंडियन का अपना मैप नजर आ जाएगा, यानी कि अपना भारत का नक्शा भी भाई इन्होंने अंदर चेप दिया है। अब यहाँ पर दोस्तों जो है साथ में देख सकते हैं कनेक्टिंग इंडिया पहले यहाँ पे लिखा हुआ था, बट अब यहाँ पे कनेक्टिंग भारत लिखा हुआ है। मतलब देखने में काफी अच्छा लग रहा है, मतलब कि प्रॉपर एक लगता है कि हाँ यार एक इंडियन लोगो है भाई, ठीक है। तो बीएसएनएल ने अपना एक नया लोगो लॉन्च किया। इसके साथ साथ दोस्तों मैं आप लोगों को यहाँ पर बताना चाहता हूँ कि बीएसएनएल की ना इससे अलग पांच से छह नई सर्विस भी लॉन्च हुई है। कौन कौन सी वो सर्विसेज है जो कि आप लोगों को जाननी बहुत ही जरूरी है अगर आप एक बीएसएनएल यूजर हो या फिर दोस्तों आप बीएसएनएल में पोर्ट करने का प्लान बना रहे हो या फिर दोस्तों आप बीएसएनएल का नया सिम लेना चाहते हो। तो डिटेल में आपको बताने वाला, बस वीडियो को एंड तक देखना। अगर वीडियो आप लोगों को थोड़ी सी अच्छी लगे, हेल्पफुल लगे, वीडियो को लाइक जरूर कर देना। सबसे पहले मैंने आपको बताया कि भाई बीएसएनएल का लोगो चेंज हो चुका है, टोटली नए लुक में आ चुका है, जो काफी अच्छा आपको दिखाई देगा। एंड यहाँ पे इस चीज को देखते हुए लगता है कि भाई बीएसएनएल जो है अपग्रेड कर रहा है अपने आप को। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर बीएसएनएल ने कुछ दिन पहले मैंने आप लोगों को बताया था वीडियो बना के एक आईपीटीवी सर्विस को भी लॉन्च किया गया है। अब ये आईपीटीवी सर्विसेज मुझे पता है कि काफी लोग तो जानते भी होंगे क्योंकि हमने वीडियो बना के बताया है दोस्तों आप लोगों को, एंड काफी लोग अभी नहीं जानते होंगे। तो बेसिकली जो आईपीटीवी सर्विसेज है ना, ये एक मतलब कि चैनल्स आप कह सकते हो कि जो हम चैनल्स वगैरह देखते हैं, जैसे आप जियो एंड एयरटेल का फाइबर कनेक्शन लेते हो या फिर उनका डीटीएच कनेक्शन लेते हो, तो वहां पे आपको कुछ चैनल्स वगैरह दिए जाते हैं जो कि दोस्तों आप लोग सेटअप बॉक्स के माध्यम से देखते हो। तो यहाँ पर दोस्तों क्या है ना, जैसे जियो टीवी प्लस ऐप है, जियो टीवी प्लस ऐप के अंदर क्या होता है कि आप लोगों को चैनल्स मिलते हैं, ओटीटी कंटेंट देखने को मिलता है। तो सेम टू सेम दोस्तों यहाँ पर बीएसएनएल ने भी जो है अपना आईपीटीवी सर्विस लॉन्च किया है, जिसके अंदर आपको फ्री में 500 टीवी चैनल्स देखने को मिलने वाले हैं। तो दोस्तों ये जो है ना टोटली फ्री आपको देखने को मिलने वाला है फिलहाल दोस्तों, एंड बाद में हो सकता है कि इसका चार्ज आपको देना पड़े, बट फिलहाल दोस्तों जो है टोटली फ्री है। बट ये जो है अभी जो सर्विस है ना कुछ ही एरिया के अंदर अवेलेबल है, अभी ऑल ओवर इंडिया या फिर मतलब कि मैक्सिमम जो है आपको नहीं मिलेगी देखने को, बट कुछ राज्यों कुछ सिटीज़ के अंदर आपको ये जो सर्विस है देखने को मिल जाएगी दोस्तों। अब यहाँ पर दोस्तों आपके पास फाइबर कनेक्शन किसी भी कंपनी का हो सकता है, कोई इशू नहीं है, चाहे वो बीएसएनएल का ही हो, एयरटेल का हो, जियो का हो, आप इस आईपीटीवी सर्विस को अपने फाइबर के थ्रू यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों तीसरा जो नया अपडेट यानी कि नई जो सर्विस इन्होंने लॉन्च करी है वो है दोस्तों एटीएस का। अब ये एटीएस क्या है दोस्तों, देखो एटीएस एक मतलब कि सेल्फ केयर रजिस्ट्रेशन वाली एक पोर्टल है, एक मशीन है, जैसे कि आपका एक एटीएम मशीन होता है या फिर एक पासबुक मशीन होता है। आप बैंक में जाते हैं, पासबुक वगैरह कॉपी जो होती है आपकी पासबुक कॉपी, उसको प्रिंट करने के लिए मशीन के अंदर डालते हैं। तो सेम टू सेम ये भी चीज़ आपको देखने को मिलने वाली है। या फिर दोस्तों आप जो है एयरटेल या फिर जियो के शोरूम के अंदर गए होंगे, वहाँ पे ना क्या होता है ना, एयरटेल वाले क्या करते हैं कि जैसे ही कोई नया कस्टमर आता है, अपनी कंप्लेंट लेके आता है या फिर नई क्वेरी लेके आता है, तो वो सबसे पहले एक टोकन जनरेट करते हैं क्योस मशीन के जरिए। तो दोस्तों ये जो एटीएस मशीन है बेसिकली क्योस मशीन होती है, ठीक है, जिसके अंदर आपकी ना एक केवाईसी की जाती है और उस केवाईसी के माध्यम से दोस्तों आप जो है अपने मोबाइल नंबर, आधार कार्ड को लिंक करके केवाईसी इसके थ्रू कर सकते हो और आपको बेनिफिट यहाँ पे देखने को मिल जाएगा कि आप इसी के थ्रू दोस्तों अपने एक नया सिम भी परचेज कर सकते हो। कोई क्वेरी है आपकी वो आप यहाँ पे जो सबमिट कर सकते हो। साथ में दोस्तों अगर आपको अपना सिम रिप्लेस करना है, खराब हो गया है, तो आप रिप्लेस भी कर सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करनी पड़ेगी, एक सेल्फ केयर ऐप की तरह काम करता है, बेसिकली पोर्टल है। तो इसके अंदर दोस्तों सबसे पहले अपना मोबाइल नंबर, आधार कार्ड और अपने ओटीपी के साथ दोस्तों इसको एक बार आपको आधार ई केवाईसी में कंप्लीट कर लेना। जैसे ही आपके आधार केवाईसी कंप्लीट हो जाती है, इसके अंदर आपकी एक रजिस्ट्री हो जाएगी, एक तरह से रजिस्टर्ड हो जाओगे आप। उसके बाद आप यहाँ पे एक नया सिम लेना चाहते हैं या फिर आप जो है सिम को रिप्लेस करना चाहते हैं, तो ऐसी सर्विसेज आप यहाँ पे ले पाएंगे। टोटल यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी सारी सर्विस इसके अंदर आपको देखने को मिल जाती है। तो दोस्तों ये जो सर्विस है एटीएस की, अभी दोस्तों जो है प्रॉपरली हर जगह लॉन्च नहीं है, बट दोस्तों ये सर्विस अभी एयरटेल एंड जियो के पास फिलहाल नहीं है, ये सिर्फ पहली बार बीएसएनएल ही करने वाला है। तो काफ़ी अच्छी बात हो जाती है अपने बीएसएनएल के लिए, क्योंकि इंडियन नेटवर्क है और काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है भाई, ठीक है, एंड नए नए अपडेट्स भी दे रहा है आप लोगों को। बट दोस्तों ये जो सर्विस है बीएसएनएल अफोर्ड कर पाएगा नहीं कर पाएगा, मतलब कि सर्विस दे पाएगा नहीं दे पाएगा, उसके बारे में कुछ कह नहीं सकते हैं। बट होप करते हैं कि भाई ये सर्विसेज जल्दी लॉन्च हो और लगे कि भाई बीएसएनएल कुछ अच्छा कर रहा है भाई अपने इंडियंस के लिए। अब यहाँ पर दोस्तों बीएसएनएल के अंदर जो सेल्फ केयर ऐप है, सेल्फ केयर ऐप के अंदर अगर आप कंप्लेंट सेक्शन में जाते थे तो कंप्लेंट सेक्शन के अंदर आप लोगों को दो से तीन ही सर्विसेज देखने को मिलती थी जो आप वहाँ पे चूज कर सकते थे। बट अब दोस्तों वहाँ पे जो है काफ़ी सारी भी सर्विसेज आपको देखने को मिल जाएंगी। एसएमएस से रिलेटेड है, कॉल से रिलेटेड है, नेटवर्क से रिलेटेड है, सर्विसेज से रिलेटेड है, बहुत सारी सर्विस आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। तो ये भी एक नया चेंजेस आया है बीएसएनएल सेल्फ केयर के अंदर दोस्तों। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर अब बीएसएनएल दोस्तों एक नई सर्विस लॉन्च करी है, वो है स्पैम प्रोटेक्शन से रिलेटेड दोस्तों, ठीक है। आपको स्पैम कॉल्स बहुत आती हैं, तो अगर आप बीएसएनएल का सिम यूज़ करते हैं तो अभी दोस्तों जो है आपको स्पैम कॉल्स आती होंगी। अगर आप एयरटेल का सिम यूज़ करते होंगे तो एयरटेल ने क्या है, जो स्पैम सर्विस है ना बहुत पहले से लॉन्च कर दी थी। इसके अंदर जो भी अगर एयरटेल को लगता है कि कोई स्पैम कॉल्स है तो वो उसको ब्लॉक कर देता है, यानी कि उसको आपकी यानी कि उसको आपके फ़ोन तक कॉल को आने नहीं दिया जाता है। अगर वो लगता है कि भाई स्पैम कॉल्स है, अगर वो लगता है कि नहीं ठीक कॉल है, कोई इशू नहीं है, तो कॉल आती है, अदरवाइज स्पैम में वो कन्वर्ट हो जाती है, ब्लॉक हो जाती है। तो सेम टू सेम दोस्तों यहाँ पर ये जो सर्विस है बीएसएनएल भी लॉन्च करने वाला है। तो बीएसएनएल के अंदर यहाँ पर ये सिर्फ कॉल्स पे नहीं, आपको एसएमएस के ऊपर भी देखने को मिलेगी। और एयरटेल के अंदर फिलहाल जो सर्विस है दोस्तों वो सिर्फ कॉल के ऊपर ही एक्टिव होती है, यानी कि जो स्पैम कॉल्स होती हैं सिर्फ उनको ब्लॉक किया जाता है। बट बीएसएनएल के अंदर आपकी कॉल्स को भी और एसएमएस, अगर स्पैम एसएमएस आएंगे तो दोस्तों उसके ऊपर भी सर्विस को एक्टिव किया जाएगा, यानी कि दो तरह से आपको बेनिफिट मिलने वाला है। तो नए नए अपडेट आ रहे हैं भाई, नए नए चेंजेस मिल रहे हैं बीएसएनएल के अंदर, तो सुनने में काफ़ी अच्छा लगता है। होपफुल दोस्तों ये जो सर्विसेज हमें नई नई सुनने को मिल रही हैं तो ये जल्दी ही लॉन्च हो भाई, ठीक है, और बीएसएनएल एक सबसे बड़ा नेटवर्क बन जाए। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर बीएसएनएल एक सर्विस और लॉन्च कर रहा है। जैसे कि दोस्तों आप घर पर कोई भी अपना फाइबर कनेक्शन यूज़ करते हो, जियो, एयरटेल, वीआई या फिर किसी भी लोकल ब्रांड्स का दोस्तों, तो जो फाइबर कनेक्शन आप घर पर यूज़ करते हो उसको घर पर तो आप यूज़ कर ही सकते हैं। साथ में दोस्तों अगर आप कहीं भी ऑल ओवर इंडिया, मतलब ठीक है पैन इंडिया कहीं पे भी जाते हैं तो वहां पे भी आप अपने उस वाईफाई को, उस फाइबर कनेक्शन को यूज़ कर सकते हैं। मतलब कि ये सर्विस बीएसएनएल लॉन्च कर रहा है, एयरटेल एंड वीआई के पास है नहीं है मैं कुछ कह नहीं सकता, बट बीएसएनएल कह रहा है कि हम एक ऐसी सर्विस लॉन्च करेंगे जो कि फाइबर हॉटस्पॉट के नाम से जानी जाएगी। यानी कि फाइबर हॉटस्पॉट की सर्विस के माध्यम से जो घर पे आपके वाईफाई लगा हुआ ना, उसी का यूज़ आप किसी भी अदर लोकेशन पे जाके कर पाएंगे। तो भाई देखो सर्विस सुनने में तो बहुत ही हाई फाई लग रही है। अब ये सर्विस कब आएगी, कब देखने को मिलेगी, इसके बारे में कोई ख्याल नहीं है। बट हाँ यार, अगर बीएसएनएल कुछ कह रहा है तो करके भी दिखाएगा, चाहे लेट हो, तो सर्विस आपको देखने को मिलेगी। इसके बाद यहाँ पर दोस्तों जो है बीएसएनएल कह रहा है कि मार्च 2025, तो यहाँ तक दोस्तों जो बीएसएनएल है आप लोगों को 4G all over India roll out हुआ देखने को मिल जाएगा। और अगर 4G roll out हो जाता है पैन इंडिया के अंदर तो दोस्तों कुछ ही महीने बाद, यानी कि 6 से 7 महीने बाद आपको यहाँ पर 5G की सर्विस भी देखने को मिल जाएगी। यार देखो यार, अगर 4G यहाँ पर पैन इंडिया के अंदर मतलब लॉन्च हो जाता है प्रॉपरली, मतलब 4G सही जो इंडियन लोग हैं ना भाई, जो बीएसएनएल के ग्राहक हैं, बीएसएनएल के सिम लेके रखे हुए भाई, ठीक है, तो वो भाई 4G चला के ही बहुत खुश हो जाएंगे। इवन यहाँ पर 5G की बात की जा रही है कि भाई छः महीने बाद ही हम 5G की सर्विस भी लॉन्च कर देंगे। मतलब बीएसएनएल को कुछ ऐसा लग रहा है कि जैसे सबसे पहले हम टावर लगा रहे हैं जिसके ऊपर 4G काम करेगा एंड उसी टावर को हम कन्वर्ट कर देंगे, यानी कि सॉफ्टवेयर के थ्रू कन्वर्ट कर देंगे, भाई आपका 5G उसमें कन्वर्ट हो जाएगा। देखो यार ऐसा पॉसिबल तो नहीं है कि हाँ जी एक सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किया और आपका 4G से 5G में जो नेटवर्क है वो कन्वर्ट हो जाएगा। इसके अंदर भी आपको इंस्ट्रूमेंट तो भाई लगाने ही पड़ेंगे। बट यहाँ पर बीएसएनएल बोल रहा है कि भाई छः महीने बाद ही हम 4G से सीधा 5G में भी कन्वर्ट कर देंगे, यानी कि काफ़ी तेज़ी से जो है बीएसएनएल ग्रो करना सोच रहा है, काफ़ी तेज़ी से आप लोगों को जो है सर्विस वगैरह प्रोवाइड कर रहा है। अब यहाँ पर दोस्तों ये छः से सात नई सर्विसेज जो है बीएसएनएल के अंदर जो है ऐड होने को जा रही हैं, जिसमें से दोस्तों आईपीटीवी जो सर्विसेज है वो तो ऑलमोस्ट चल रही है, ठीक है, शुरू हो चुकी है। सेल्फ केयर ऐप, ठीक है, वो आपकी एटीएस में जो ATS machine है वो भी धीरे धीरे आपको हर जगहों पे देखने को मिल जाएगी दोस्तों। इसके बाद बीएसएनएल का जो लोगो है वो चेंज हो चुका है। एंड गाइज यहाँ पे जो स्पैम सर्विसेज वाली एंड दोस्तों यहाँ पे स्पैम कॉल्स वाली एसएमएस वाली जो सर्विसेज है वो भी बहुत जल्दी आपको यहाँ पे देखने को मिलने वाली है। तो गाइज आप लोगों को बीएसएनएल के ये जो सात नए अपडेट्स आए हैं, नए फीचर्स आए हैं, आप लोगों को कैसे लगे मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर से बताना। आप लोग बीएसएनएल को कितना सपोर्ट करते हो वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर से बताना। होप करता हूँ जानकारी वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। पसंद आए इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को Subscribe करना।